Good morning all of you, कैसे हैं आप सब। मैं Tripti Dubey, YUVA IAS ACADEMY KORBA से। CG history का जो वन लाइनर क्वेश्चन सीरीज है वो हमारा चल ही रहा है। लास्ट लेक्चर में हमने एक चैप्टर कंप्लीट किया था जिसमें पाषाण काल हमने कवर कर लिया है ना। दूसरा वीडियो आपके लिए लाई हूँ सेम वे में, लेकिन दूसरा चैप्टर आज अपने को देखना है। तो दूसरा चैप्टर में क्या क्या देखेंगे, Ramayan काल के बारे में, mahabharat काल के बारे में और mahajanpad काल के बारे में। Ramayan काल, mahabharat काल और mahajanpad काल, इन तीनों से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी फैक्चुअल पॉइंट्स बनते हैं, वो सारा का सारा हमने कवर करना है। ठीक, तो बिना टाइम वेस्ट किए हमारा क्लास स्टार्ट करते हैं। समझेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, आर्यों का निवास स्थल किसे कहा जाता है? तो आर्यों का निवास स्थल सप्त सैंधव प्रदेश को कहा जाता है। ठीक, दूसरा क्वेश्चन है, कथन है जिसमें आपको बताना है कि सही है या गलत है। तो पहला पॉइंट आपका बन रहा है इसमें कि ऋग वैदिक काल में, ये देखिए पहला पॉइंट है आपका, ऋग वैदिक काल में आर्य छत्तीसगढ़ तक पहुंचे थे। दूसरा पॉइंट है आपका, छत्तीसगढ़ में ऋग वैदिक काल का प्रभाव मिलता है। तो यहाँ पे दिया हुआ आंसर आपका दोनों ही गलत है। ऐसा क्यों दिया गया है तो समझना, ऋग वैदिक काल में आर्य छत्तीसगढ़ तक नहीं पहुंचे थे। क्यों नहीं पहुंचे थे? क्योंकि ऋग वैदिक काल का जो प्रभाव है वो हमारे छत्तीसगढ़ में देखने को नहीं मिलता है। सबसे पहला पॉइंट तो आपको ये याद रखना है कि ऋग वैदिक काल में जब आर्य आए थे ना, तो हमारे छत्तीसगढ़ तक नहीं पहुँच पाए थे, क्योंकि ऋग वैदिक काल का कोई भी प्रभाव हमारे छत्तीसगढ़ से देखने को नहीं मिलता। इसलिए ये दोनों ही जो क्वेश्चन है वो हमारा यहाँ से गलत हो जाएगा। तो दोनों पॉइंट याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना किस काल में हुई? कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना किस काल में हुई? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन जाता है, तो आपको याद रखना है कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना उत्तर वैदिक काल में हुई थी। कौन से काल में हुई थी? उत्तर वैदिक काल में हुई थी। देखिए दोनों ही क्वेश्चन समझना है आपको, ठीक है। वैदिक काल के बारे में बात हो रही तो दो प्रकार के काल हुए थे, एक तो पूर्व वैदिक काल हुआ था, एक उत्तर वैदिक काल हुआ था। पूर्व वैदिक काल को ही ऋग वैदिक काल कहा जाता था, ठीक, और एक था उत्तर वैदिक काल। जो ऋग वैदिक काल है, जिसको मैंने बताया कि पूर्व वैदिक काल भी कहा जाता था, तो पूर्व वैदिक काल में हुआ क्या था ना, एक्चुअल में ऋग वेद की रचना हुई थी, इसी कारण से उसको ऋग वैदिक काल कहा जाता था। चार वेद हमने देखे हैं जिसमें से सिर्फ ऋग वेद की जो रचना है वो पूर्व वैद, पूर्व वैदिक काल में हुआ था, ठीक है, इसलिए पूर्व वैदिक काल को ऋग वैदिक काल कहा जाता है। बाकी जो तीन वेद हैं इन तीनों की रचना उत्तर वैदिक काल में हुआ है, ठीक। तो याद रखेंगे कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना किस काल में हुई है, तो कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना उत्तर वैदिक काल में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ में किसका उल्लेख मिलता है? अब आपने ये समझ लिया कि कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ की रचना किस काल में हुई है, उत्तर वैदिक काल में हुई है। तो अब आपको ये क्वेश्चन भी याद रखना है कि कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ में किसका उल्लेख मिलता है।
तो कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ में विंध्याचल पर्वत और रेवा नदी का उल्लेख मिलता है और ये दोनों कहाँ हैं? ये दोनों के दोनों ही हमारे छत्तीसगढ़ में हैं। तो इस पॉइंट से एक पॉइंट और आप याद रख सकते हैं कि उत्तर वैदिक काल का जो प्रभाव है वो हमारे छत्तीसगढ़ में देखने को मिलता है। क्यों ऐसा मैं बोल रही हूँ? क्योंकि देखिए यहाँ पे स्पष्ट क्लियर लिखा हुआ है कि कौशितकी ब्राह्मण ग्रंथ में किसका उल्लेख मिलता है? तो विंध्याचल पर्वत का और रेवा नदी का। तो विंध्याचल पर्वत और रेवा नदी दोनों का ही विस्तार हमारे छत्तीसगढ़ में भी है। तो जब इन दोनों का उल्लेख मिल रहा है, इसका क्या, इससे ये प्रूफ हो जाता है कि उत्तर वैदिक काल का जो प्रभाव है वो हमारे छत्तीसगढ़ में भी पड़ा हुआ था, क्योंकि छत्तीसगढ़ में स्थित विंध्याचल पर्वत और रेवा नदी दोनों का उल्लेख यहाँ पर से मिल रहा है। मैं थोड़ा सा डिटेल करके आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि जो फैक्चुअल पॉइंट है वो आपको रटना ना पड़े, सिर्फ एक बार आप मेरे साथ साथ बोलें तो चीज़ें आपको समझ आ जाएं। बाकी और डिटेल में अगर इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो CG history का जो मेरा थ्योरी वाला क्लास है वहाँ जा कर के आप देख सकते हैं। वहाँ ऑलरेडी हमारी सिलेबस कंप्लीट हो रखी है, जितने भी CG history के चैप्टर हैं वो सारे पर मैं वीडियो बनाकर वहाँ अपलोड कर चुकी हूँ। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दो महाकाव्य कौन कौन से हैं? बहुत सारे बच्चों को ये पता है और बहुत सारे बच्चे जानते हुए भी यहाँ पर गलती कर देते हैं। तो आपको याद रखना है दो महाकाव्य कौन कौन से हैं। तो दो महाकाव्य है Ramayan और mahabharat. क्लियर। Ramayan की रचना किसने की थी ये भी आपको याद रखना है और mahabharat की रचना किसने की थी ये भी याद रखना है। तो जिन जिन बच्चों को पता है कि Ramayan और mahabharat की रचना किसने किसने किया था वो मेरे को कमेंट कर कर जरूर से बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रामचंद्र जी का नैनीहाल कहाँ है? रामचंद्र जी का नैनीहाल कहाँ है? देखिए यहाँ पे ऐसे दो लाइन लग जाएगा, नैनीहाल। तो रामचंद्र जी का नैनीहाल कहाँ है? तो रामचंद्र जी का नैनीहाल छत्तीसगढ़ में है, क्योंकि जो माता कौशल्या है, है ना, वो छत्तीसगढ़ से थी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कुश स्थली किसे कहा जाता है? तो कुश स्थली छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। ऐसा क्यों? तो समझेंगे, जो श्री रामचंद्र जी थे ना, उनके दो पुत्र हुए थे, ठीक है, एक का नाम था लव और एक का नाम था कुश। तो जो हमारा छत्तीसगढ़ वाला हिस्सा है ना, वो कुश के, कुश को दिया गया था। मतलब जो छत्तीसगढ़ जिस क्षेत्र में पड़ता था वो वाला हिस्सा कुश को दिया गया था और जो उत्तर भारत का, अ, क्षेत्र है वो लव को दिया गया था। क्योंकि जहाँ छत्तीसगढ़ पड़ता है वहाँ की जिम्मेदारी कुश ने ले रखी थी, इस कारण से छत्तीसगढ़ को कुश स्थली कहा जाता है। क्लियर। तो आपको याद रखना है कुश स्थली किसे कहा जाता है, तो कुश स्थली छत्तीसगढ़ को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौशल्या माता का मंदिर कहाँ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एकदम ध्यान से समझेंगे। कौशल्या माता का मंदिर चंद्रखुरी में पड़ता है, ठीक है। और चंद्रखुरी कहाँ पड़ता है? चंद्रखुरी रायपुर में पड़ता है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाल्मीकि ऋषि का आश्रम कहाँ है? वाल्मीकि ऋषि का आश्रम तुरतुरिया में है और तुरतुरिया कहाँ पड़ता है? ये बलौदा बाजार में पड़ता है। तो ये पॉइंट भी आपने याद रखना है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लव कुश की जन्म स्थली किसे कही जाती है? तो लव कुश की जन्म स्थली तुरतुरिया को ही कहा जाता है। मतलब तुरतुरिया में वाल्मीकि ऋषि का भी आश्रम है, प्लस लव कुश की जन्म स्थली भी है।
ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ से हमारा जो Ramayan काल के जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ना, वो मैंने कवर करा दिया आपको। अब आगे हम देखेंगे mahabharat काल से जितने भी क्वेश्चन बनने वाले हैं, देख लेते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, mahabharat काल में बस्तर को क्या कहा जाता था? तो mahabharat काल में बस्तर को महाकांतार कहा जाता था या फिर कांतार भी कहते थे। क्लियर, याद रहेगा आप लोगों को। mahabharat काल में ये देखिए, mahabharat काल में बस्तर को क्या कहा जाता था? तो mahabharat काल में बस्तर को महाकांतार या फिर कांतार कहा जाता था। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि Ramayan काल में बस्तर को क्या कहते थे, तो Ramayan काल में बस्तर को दंडकारण्य कहा जाता था। और mahabharat काल में क्या बोल रहे हैं, तो mahabharat काल में इसको महाकांतार बोल रहे हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना है आपको, इसको याद रखना है। क्लियर। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, mahabharat काल में छत्तीसगढ़ को क्या कहते थे? तो mahabharat काल में छत्तीसगढ़ को प्राक कौशल कहते थे। और mahabharat काल में छत्तीसगढ़ को प्राक कौशल कहते थे और बस्तर को महाकांतार कहते थे। वहीं Ramayan काल में बस्तर को क्या कहा जाता था? Ramayan काल में बस्तर को दंडकारण्य कहा जाता था। और Ramayan काल में छत्तीसगढ़ को क्या कहते थे? तो दक्षिण कौशल कहा जाता था। तो ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, लेकिन बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज, इसलिए एकदम ध्यान से समझेंगे ताकि चीज़ें आप कभी भूले ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, चित्रांगदपुर का वर्तमान नाम क्या है? चित्रांगदपुर का वर्तमान नाम है शीरपुर, क्योंकि जब mahabharat काल हुआ था, जहां बभ्रुवाहन जब राज्य किया करते थे, तब उन्होंने क्या किया था ना बच्चे, चित्रांगदपुर को अपनी राजधानी बनाई थी। इसी कारण से यहाँ पर ये शब्द आया है चित्रांगदपुर। ठीक, तो चित्रांगदपुर उस टाइम पे कहा जाता था mahabharat काल में, वर्तमान में क्या कहा जाता है उसको सिरपुर कहा जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट देख लेते हैं, लाक्षागृह कहाँ है? तो लाक्षागृह जो है खल्लारी में है। ये भी mahabharat कालीन स्थल है जहाँ पर लाक्षागृह का कांड सबको पता ही होगा, जहाँ पर पांडवों को आग से जलाकर मारने की कोशिश की गई थी, है ना। ये वही कांड की बात हो रही है जो कि कहाँ स्थित है, खल्लारी में स्थित है, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भीम के पैरों के निशान कहाँ से मिलते हैं? तो भीम के पैरों के निशान खल्लवाटिका से मिलते हैं, क्योंकि इस जगह से भीम के पैरों का निशान मिला था, इसलिए इस जगह को क्या कहा जाता है, भीम खोह भी कहा जाता है, भीम खोह। क्लियर है। और यह है कहाँ, खल्लवाटिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ऋषभ देव का आश्रम कहाँ है? तो ऋषभ देव का आश्रम गुंजी में है। और गुंजी कहाँ है? तो गुंजी जांजगीर चांपा जिले में पड़ता है। तो ये भी आपको याद रखना है। ऋषभ देव कौन थे? जैन तीर्थंकर थे, ये भी आपने याद रखना है। तो एक नाम से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, हर टाइप का आपको खुद को बनाकर देखना है, क्योंकि एक ही क्वेश्चन को बार बार रिपीट कर सकता है, हर प्रकार से घुमा घुमा कर दे देगा, इसलिए हर एक पॉइंट आपने याद रखना है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं mahajanpad काल के बारे में। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है, पहला क्वेश्चन आपका, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में कितने mahajanpad अस्तित्व में थे? तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में टोटल सोलह mahajanpad हुआ करते थे। mahajanpad मतलब क्या होता है, जैसे कि बोल सकते हैं जिला या फिर राज्य, कुछ भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, इसका मतलब वही है। तो 16 mahajanpad हुआ करता था। आगे देख लेते हैं, mahajanpad की जानकारी कहाँ से मिलती है। तो mahajanpad की जो जानकारी है वो हमको दो जगहों से मिलती है, ठीक है। एक तो अंगुत्तर निकाय से मिलती है और एक भगवती सूत्र से मिलती है। एक्चुअली हुआ क्या था ना बच्चे, जिस टाइम पर mahajanpad काल चल रही थी, है ना, तो उसी समय जैन काल भी चल रहा था और उसी टाइम पर बौद्ध काल भी चल रहा था। ये तीनों ही साथ साथ चल रहे थे। इसी कारण से mahajanpad काल में जितनी भी जो जो घटनाएं घटी उसकी जो जानकारी है वो हमको बौद्ध धर्म से संबंधित अंगुत्तर निकाय से मिलती है। मतलब ये जो अंगुत्तर निकाय के बारे में मैंने बताया वो किससे संबंधित है, तो अंगुत्तर निकाय जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, है ना। ये अंगुत्तर जो निकाय है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है और जो भगवती सूत्र है ये जो है जैन धर्म से संबंधित है। इसलिए mahajanpad काल की जो जानकारी है वो हमको अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र से मिलती है। क्वेश्चन बन जाएगा कि अंगुत्तर निकाय किस धर्म से संबंधित है, तो आपको याद रखना है अंगुत्तर निकाय बौद्ध धर्म से संबंधित है, जबकि भगवती सूत्र जैन धर्म से संबंधित है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चेदी mahajanpad की राजधानी कहाँ थी? तो चेदी mahajanpad की जो राजधानी है वो शक्तिमती थी। कहाँ थी? शक्तिमती थी। नेक्स्ट है, वर्तमान में चेदी mahajanpad कहाँ है? अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, वर्तमान में चेदी mahajanpad कहाँ है? तो वर्तमान में चेदी mahajanpad बुंदेलखंड मध्य प्रदेश वाले हिस्से को कहा जाता है। क्लियर। अभी जो मध्य प्रदेश में बुंदेलखंड वाला हिस्सा पड़ता है ना, वहीं mahajanpad चेदी mahajanpad हुआ करता था। ठीक है, आगे देख लेते हैं, एकमात्र mahajanpad जो दक्षिण भारत से था, क्या कहा जाता है उसको? तो एकमात्र mahajanpad जो दक्षिण भारत से था उसको अश्मक कहा जाता था। उस mahajanpad का क्या नाम था? अश्मक था, जिसको वर्तमान में आंध्र प्रदेश कहा जाता है। ठीक है, मतलब ये दोनों सेम ही नाम है। पहले इसको अस्मक कहा जाता था, लेकिन अभी वर्तमान में हम इसको आंध्र प्रदेश के नाम से जानते हैं। देखिए पहले क्या होता था ना, सोलह mahajanpad होता था, मैंने आपको बताया सोलह mahajanpad था। उस सोलह mahajanpad में से जो पंद्रह mahajanpad है ना, वो सारे के सारे उत्तर भारत से थे, लेकिन सिर्फ एकमात्र एक जो आंध्र प्रदेश है, जिसको उस टाइम पे अस्मक कहा जाता था, वो सिर्फ दक्षिण भारत से था, बाकी सारे के सारे उत्तर भारत से थे जितने भी जनपद थे। तो इस प्रकार से mahajanpad काल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हमारे बन जाते हैं। Ramayan काल और mahabharat, इन तीनों को मिला करके जितने भी फैक्चुअल पॉइंट्स बन सकते थे वो मैंने आपको करा दिया है। अगर कोई भी बच्चा ऐसा है जिसको CG history में कोई भी कन्फ्यूजन है तो प्ले लिस्ट में जा करके CG history वाली वीडियो आप देख सकते हैं। वहाँ से जाने के बाद आपके जितने भी डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है कि Ramayan की रचना किसने की है और mahabharat की रचना किसने की है, ये आप लोगों को आंसर देना ही है, सभी के जवाब अपेक्षित हैं। तब तक के लिए thank you, thank you so much for watching this video, thank you, thank you again, thank you.